Good morning student. How are you? I am Sumitra Miss. Now I am start a science subject class 3 chapter 4 understanding bird third day. Okay. Then मैंने इससे पहले आप लोगों को इसके कुछ पेज पढ़वाए थे आप लोगों को चैप्टर फोर अंडरस्टैंडिंग बर्ड के, जो आज आप लोगों को कुछ जो पेज बाकी रह गए हैं इसके, वो आज आप लोगों को स्टार्ट करने जा रहे हैं। So let's we start a page number thirty two okay start flesh eating bird यानी कि मांस खाने वाली पक्षी। Birds of prey like eagle, vulture and hawk have strong and sharp claw called talons. शिकार वाले जो पक्षी होते हैं जैसे बाज, चील बाज, चील, गिद्ध, ये सब के जो पंजे क्या होते हैं बहुत ही स्ट्रॉन्ग और मजबूत होते हैं होते हैं और तेज पंजे होते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, टेलन्स कहते हैं। This talons help them to catch and hold the prey, their prey like mice, rat and toads. और इस तरह के जो पंजे, इस तरह के जो पंजे होते हैं उन, उनसे हम अपने शिकार को पकड़ते हैं। जैसे कि माइस दे दिए, रेड दे दिए, आपका टोड्स दे दिए, है ना, ये सब क्या हो गया, इसका शिकार हो गया। टॉयज ऑफ एन ईगल्स, यानी कि ये ईगल्स का क्या है, पंजे का उंगलियों को दिया गया, पंजे के बारे में दिया गया, ठीक है। स्क्रैचिंग बर्ड यानी कि खरोचने वाले बर्ड, जैसे कि पक्षियों को नोचने वाली पक्षी, है ना, स्क्रैचिंग बर्ड, या फिर जमीन में खरोचने वाला, है ना। Birds like hen have strong legs with their with three toes in front and one toe at the back. चिड़िया जैसे, चिड़िया जैसे हो गए आपको मुर्गी के पैर जो क्या होते हैं, बहुत ही स्ट्रांग होते हैं और उनके पैर की उंगलियों में, उंगलियों में तीन उंगली आगे की ओर होती है और एक पीछे की ओर उंगलियां होती हैं। This toe have sharp and hard claw to help them scratch the ground for seed and worm, है ना। इसके पैरों की उंगलियां बहुत ही, बहुत ही तेज और कठिन होते हैं, बहुत ही तेज और क्या होते हैं, शार्प एंड क्लॉन होते हैं, तेज और कठिन होते हैं। और वे इन, इन, वे इन, इनकी मदद से ज़मीन पर खोदने और ज़मीन पर मतलब खोदने में मदद करती, मदद मिलती है। और वे बीज और कीड़े भी, मतलब बीज को भी खोद कर खाते हैं और कीड़े भी निकाल के खाते हैं, है ना। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, टॉयज ऑफ हैन, है ना। ये मुर्गी का टॉयज है, टॉयज ऑफ हैन, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, scratching bird. Okay, wading bird, है ना। वेडिंग बर्ड यानी कि जैसे कि हो गया वेडिंग बर्ड हो गया, वेडिंग बर्ड हो गए जल पक्षी, है ना? जैसे कि छोटे, हल्के हल्के कीचड़ में, पानी में ये सब पक्षी चल सकते हैं ना? इसको हम लोग वेडिंग बर्ड बोलते हैं, okay? Birds like heron and crane have long leg with spread out toes. बगुला और क्रेन जैसे पक्षियों के पैर की उंगलियाँ लंबी होती हैं, ठीक है? This bird walk on the mud in the shallow water of pond to catch their prey such as crabs, है ना? और यह पक्षी अपने शिकार, यह पक्षी अपने शिकार शिकार को पकड़ने के लिए तालाबों के उथले पानियों में कीचड़ पर चलते हैं और क्या करते हैं, ये अपने शिकार पकड़ते हैं, जैसे क्रेब यानी कि केकड़ा दे दी है ना इसमें, और ये पकड़ के क्या करते हैं, खाते हैं, है ना। Their toe help them to stand on the soft mud without sneaking and long leg help them to walk without getting their feather yet, है ना। उनके पैर की जो, उनके पैर की उंगलियाँ जो होती है उन्हें उन्हें नरम मिट्टी पर बिना डूबे लंबे समय तक खड़े होने के लिए क्या करते हैं, मदद करती है, है ना। लंबे समय तक खड़े होने के लिए क्या करते हैं, मदद करते हैं और उन, उनको, उनके पैर के पंखों को, उनके पैर से, पैर के चलते हुए अपने पंखों को भी भीग, मतलब भीगने नहीं देते हैं, गीला नहीं होने देते हैं, है ना। और वे मतलब इसी मतलब टॉयज के जो द्वारा वो गिल्ली मट्टी पर भी अच्छे से चलते हैं और वो अपने पंख को भीगने नहीं देते। इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, वेडिंग बर्ड बोलते हैं, यानी कि टॉयज ऑफ ए हीरोन, ये हीरोन का टॉयज है, है ना। स्विमिंग बर्ड यानी कि तैरने वाली पक्षी। Bird like duck and geese have web feet, webbed, webbed feet with three toes in front and one toe at the back. बतख और गीज जैसे पक्षी के पैर वेबफिट होते हैं, क्या होते हैं, वेबफिट होते हैं और, और उनके तीन उंगलियों, उंगलियाँ आगे की ओर होती है और एक उंगली पीछे की ओर होती है। The front toe are joined by skin forming, forming a web. एक और जो आगे के जो पैर होते हैं उनके ये जो पैर होते हैं वो चम स्किन से क्या होते हैं, जुड़े होते हैं, चमड़े से क्या होते हैं, जुड़े हुए होते हैं, ठीक है।
The web feet push against the water and move the bird forward. और इनके जो क्या होते हैं वेब फीट होते हैं, वो जो पानी को क्या करते हैं, पुश करते हैं, धक्का देते हैं और आगे बढ़ने के लिए उसे मदद मिलती है, है ना, मदद मिलती है आगे बढ़ने के लिए, ठीक है, मदद करती है। जैसे कि ये हो गया, ये जो पानी को पीछे ऐसे धक्का देके वो आगे बढ़ने के लिए उसे मदद मिलती है। Okay, push against the water, move to forward, bird forward, ठीक है। This help them to swim a glide in water. इनसे उन्हें पानी में तैरने और फैल, फैलने में मदद मिलती है ना, तैरने में और फैलने में, ग्लाइड करने में मदद मिलती है, है ना। टॉयज ऑफ ए डक, ये किसका टॉयज है? डक का टॉय है। ओके, ये क्विक रिकल में। State whether the following statement are true और फॉल्स, इसको क्या कीजिएगा आप पढ़ के बना लीजिएगा। ओके, ये आप लोगों का होमवर्क है। नंबर वन में क्या दिया है? Birds have a beak with teeth and two hole called nares. क्या बर्ड के पास जो टीथ होती है वो होल के सामने में नियर के होते हैं? <clears throat> टू में all bird eat the same kind of food, नहीं, नहीं खाते हैं, सभी बर्ड अलग अलग खाते हैं, सभी बर्ड अलग अलग भोजन करते हैं। थ्री में birds have four toe on each of the two feet, चार पैर और दो फीट होते हैं। बताइए ट्रू और फॉल्स भर रहा है, आप लोग भरिएगा अपना से। फोर में the web feet duck and geese help them to swim and glide in water, अभी अभी पढ़े हैं डक का वेब फीट था, है ना। फाइव में bird like hoopoe and woodpecker have long and pointed beak. आज के लिए यहीं तक रहने दीजिए। सो आप लोगों का आज के लिए यहीं तक रहने दीजिए। आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम होती है तो मुझे कंसल्ट कीजिएगा। Thank you.